Welcome to robust news. Robust news में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे सोनोग्राफी का। तो बने रहेंगे चैनल पर। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट पे अपनी राय ज़रूर दें। तो हम बात करेंगे सोनोग्राफी या अल्ट्रासोनोग्राफी चिकित्सीय निदान, निदान यानी डायग्नोस्टिक। सोनोग्राफी एक महत्वपूर्ण साधन है। यह पराश्रव्य ध्वनि पर आधारित एक चित्रांकन इमेजिंग तकनीक है। चिकित्सा क्षेत्र में इसके कई उपयोग हैं, जिसमें से गर्भावस्था में गर्भस्थ शिशु के स्वास्थ्य के बारे में जानकारी की प्राप्ति सर्वाधिक जानी मानी है। भौतिकी में ऐसे तरंगों को पराश्रव्य कहते हैं जो मानव के कानों से सुनने योग्य आवृत्ति से अधिक की हो। प्राय बीस हजार हर्ट्ज से अधिक आवृत्ति की तरंगों को पराश्रव्य कहा जाता है। वास्तव में निदान के लिए प्रयुक्त पराश्रव्य सेंसर प्राय दो से अठारह मेगाहर्ट्ज पर काम करते हैं, जो कि मानव द्वारा सुनने योग्य आवृत्ति से सैकड़ों गुना अधिक है। अधिक आवृत्ति की पराश्रव्य तरंग कम गहराई तक घुस पाती है, लेकिन इससे बना चित्र अधिक स्पष्ट यानी अधिक रिजोल्यूशन वाला होता है। पराश्रव्य तरंग का उपयोग पनडुब्बी चलाने के लिए किया जाता है। अब इसका सिद्धांत क्या है वो भी हम बता देते हैं। किसी पराश्रव्य उत्पादक स्रोत यानी ट्रांसड्यूसर के द्वारा उत्पन्न तरंग जब शरीर के अंदर गमन करती है तो शरीर के विभिन्न भाग इसे कम या अधिक मात्रा में लौटा देते हैं, परावर्तित यानी कि रिफ्लेक्ट करते हैं। इन लौटी हुई तरंगों को एक स्कैनर में लिया जाता है जो इन्हें विद्युत संकेतों में बदल देता है। फिर ये विद्युत संकेत एक संगणक यानी कंप्यूटर में जाते हैं जो आवश्यक गणना करने करके उपयुक्त छवि यानी इमेज का निर्माण करता है। इससे सूक्ष्म तरंग निकलती है। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, जानकारी अच्छी लगी होगी। कमेंट पर अपनी राय दें। आपका दिन शुभ रहे। Thanks audience, thanks listener.